साथियों, हम लोग कक्षा एक से लेकर कक्षा बारह तक के सभी का डिटेल्स यहाँ पे देखने वाले हैं कि किसमें कितना कंपटीशन होने वाला है, कितना फॉर्म गिरा है, सब कुछ की डाटा हम आपको देने वाले हैं। बस आप पेशेंस रख के जो है वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा, पूरा डिटेल्स देखिएगा तो ही आपको समझ में आएगा कि आपका फॉर्म जो है कितना फाइनल सबमिटेड हुआ है। हम आपको बता दें, सबसे पहले रजिस्ट्रेशन की संख्या आपको बता दें, ऐसे तो हम बता चुके हैं लेकिन एक नज़र आप इसको देख लीजिए। यह आपका आखिरी डाटा है, यानी कि कल 26 फरवरी का रात ग्यारह बज के पचपन मिनट का यह आखिरी डाटा है। और देख सकते हैं कि पाँच मिनट पहले कि पाँच लाख चौदह हज़ार आठ सौ तैंतीस फॉर्म जो है आपके रजिस्ट्रेशन जो हुआ था, यानी कि टोटल रजिस्ट्रेशन की संख्या देखिएगा तो पाँच लाख चौदह हज़ार आठ सौ तैंतीस छात्रों ने क्या किया, रजिस्ट्रेशन किया। ध्यान रखिएगा, इतना छात्रों ने क्या किया, रजिस्ट्रेशन कराया। उसमें से अगर हम फॉर्म फिलअप की बात करें, फाइनल रूप से सबमिटेड की बात करें, तो देखिए यह डाटा जो आप देख पा रहे हैं चार लाख चौहत्तर हज़ार चालीस, यह आपकी रात को दस बज के चालीस मिनट का डाटा है। ठीक है, रात को दस बज के चालीस मिनट का डाटा है यह छब्बीस फरवरी का, यानी कि इसके एक घंटे बाद और भी कुछ फॉर्म जो है सबमिटेड हुए होंगे। अब कितना हुआ होगा इसका आइडिया कुछ नहीं, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं जा सकता है, क्योंकि दस चालीस तक आपका अगर इतना चार लाख चौहत्तर हज़ार ही डाटा था तो आप बहुत ही ज़्यादा इसको अगर एक्स्ट्रा मानेंगे तो आप चार लाख पचहत्तर हज़ार बहुत हो गया डाटा, आप यहाँ पे ध्यान रखिएगा। ठीक है, क्योंकि एक घंटे में बहुत ज़्यादा फॉर्म यहाँ पे आपका फिलअप भी नहीं हुआ होगा। एक चीज़ है, हो सके कि चार लाख चौहत्तर का चार लाख चौहत्तर ही रह गया होगा, लेकिन एक हज़ार हम लोग एक्स्ट्रा मान लेते हैं यह डाटा को। तो आप इस डाटा को मानिएगा, यह डाटा जो आपका दस चालीस का है चार लाख चौहत्तर हज़ार चालीस, ठीक है, तो आप इसको चार लाख पचहत्तर हज़ार पूरा जो है फाइनल सबमिटेड फॉर्म को मान लीजिए कि टोटल फाइनल फॉर्म सबमिट कितना हुआ तो चार लाख पचहत्तर हज़ार। रजिस्ट्रेशन हुआ उससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि जितने जितने फाइनल सबमिट किया है उतना ही से आपका कंपटीशन होगा। ठीक है, आप इस बात से एग्री करते हैं, एग्री करते होंगे। अब आप कहिएगा, देखिए आपका कंपटीशन इसमें कितना क्या साढ़े चार लाख का है। आप कहिएगा सर कैसे, देखिए साढ़े चार लाख का इसलिए है कि चार लाख चौहत्तर हज़ार है। आप देखते हैं कि चाहे कोई भी एग्जाम हो, ठीक है, इंडिया का कोई भी एग्जाम हो, देखिएगा कि उसमें स्टूडेंट जो है मतलब कुछ प्रेजेंट नहीं हो पाते हैं, अब्सेंट ही रहते हैं। तो इसमें भी होगा कि आपका बीस से पच्चीस हज़ार ऐसे स्टूडेंट होंगे जो कि एग्ज़ाम देने नहीं जाएंगे, एग्ज़ाम सेंटर पर नहीं पहुंच पाएंगे किसी न किसी कारण की वजह से। तो आपका कंपटीशन जो होगा चार लाख पचास हज़ार में ही होगा। ठीक है, यानी कि चार लाख पचास हज़ार के अंदर ही आपका कंपटीशन होगा। ऐसे अगर हम सीटों की संख्या बात करें, अभी एक एक चीज़ हम यहाँ पे आपको बताएंगे। ठीक है, तो आप देखिएगा तो साढ़े चार लाख आपका कंपटीशन हो गया, और सीटों की संख्या आपको पता है कि सत्तासी हज़ार सात सौ चौहत्तर है ओवरऑल पूरा। तो आप देखेंगे इसके हिसाब से तो आपकी पाँच गुना आपकी कंपटीशन पूरे पे पड़ रही है। लेकिन पूरे पे पाँच गुना कंपटीशन पड़ने का मतलब ये नहीं है कि आपका सब में वन टू फाइव में भी पाँच गुना हो जाए, सिक्स टू एट में भी पाँच गुना ही हो, नाइन टेंथ में पाँच गुना हो, इलेवन ट्वेल्थ में पाँच गुना हो, ये कतई मतलब नहीं है। ये आपका ओवरऑल जो है पूरे स्टूडेंट पे आप देखिएगा तो आपका यह पाँच गुना डाटा निकल के आ रहा है। अगर चार लाख पचहत्तर हज़ार को रेशियो लीजिएगा तो कितना निकलेगा, यानी कि साढ़े पाँच गुना आपका निकल के आएगा। ठीक है, अब चलिए एक एक चीज़ों पे बात करते हैं।
साथियों, आप लोग को यह डाटा तो याद होगा, आप इस डाटा को देखिए, इस डाटा के पीछे बताने के पीछे कुछ रीजन है। देखिए, तीसरे चरण की भर्ती के लिए सबसे कम आवेदन आप देखिएगा उच्च माध्यमिक में आया था और यह जो न्यूज आई थी आपकी बाईस के करीब आई थी। हम आगे भी बताते हैं आपको। यहाँ पे देखिएगा कि पीआईटी के अंदर एक लाख तीन हज़ार आवेदन हुए थे, वहीं छठी से आठवीं के लिए एक लाख बयालीस हज़ार आवेदन हुए थे, ठीक है, दस नौवीं से दसवीं के लिए एक लाख दो हज़ार चार सौ पचास हुए थे, उच्च माध्यमिक के लिए कितना हुआ था, सैंतीस हज़ार नौ सौ छप्पन हुआ था। फिर इसके बाद भी हम लोग के पास डिटेल्स आया था और यह डिटेल्स आपका आया था कब का, चौबीस फरवरी को पेपर में आया था, लेकिन यह डिटेल्स कब का था आपका, तेईस फरवरी का था। इस डिटेल्स से कनेक्शन क्या है वो चीज़ को समझिए। यहाँ पे जब आप देखेंगे, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा यहाँ पे कि कितना फॉर्म यहाँ पे फिलअप हुआ है। यहाँ पे देखिएगा तो यहाँ पे अगर देखिएगा तो टोटल चार लाख तेईस हज़ार रजिस्ट्रेशन हुआ था। हम लोग को रजिस्ट्रेशन से मतलब नहीं है, फाइनल सबमिटेड फॉर्म से मतलब है। यहाँ पे देखिए तीन लाख इक्यानवे हज़ार आपका रजिस्ट्रेशन हुआ, यानी फाइनल सबमिट आपका फॉर्म जो हुआ था। और अभी संख्या कितनी है, अभी संख्या आपकी चार लाख चौहत्तर हज़ार है आपके सामने, आप चार लाख पचहत्तर हज़ार मान लीजिए, ठीक है, इतना मान लीजिए। और यह डाटा कब का है, तो यह डाटा आपका तीन लाख इक्यानवे हज़ार तक का है, यानी कि इस डाटा के बाद कितना फॉर्म फिलअप हुआ, तो नौ हज़ार इधर और पचहत्तर हज़ार, यानी कि चौरासी हज़ार फॉर्म आपका उसके बाद भराया है। चौरासी हज़ार के लगभग, यानी तिरासी चौरासी हज़ार आपका फॉर्म जो है इस डाटा के बाद भरा है। अब कैसे प्रभाव पड़ेगा इस पे देखिए, इस डाटा के अकॉर्डिंग बात कर लेते हैं। जो प्राथमिक में आपका यानी कि वन टू फाइव में आपके एक लाख इकतीस हज़ार आपके फॉर्म जो है फिलअप हुए थे। ध्यान रखिएगा, जो चीज़ समझा रहे हैं उसको समझिए। एक लाख इकतीस हज़ार फॉर्म आपका किसमें, तो पीआईटी के अंदर आपका वन टू फाइव में। मध्य विद्यालय में देखिएगा तो एक लाख अठहत्तर हज़ार आपका था, सिक्स टू एट का बात कीजिएगा। नाइन टेंथ की बात कीजिएगा माध्यमिक के लिए तो बारह एक लाख पच्चीस हज़ार छः सौ आपका डाटा था, यह ध्यान रखिएगा। उच्च माध्यमिक के लिए ध्यान रखिएगा तो उनचास हज़ार छः सौ सत्तर आपका डाटा था, ठीक है। और यह डाटा आप देखिएगा तीन लाख इक्यानवे हज़ार फाइनल सबमिटेड फॉर्म के ऊपर था और इसके बाद चौरासी हज़ार फॉर्म आपका और जो है फिलअप हुआ है। अब देखिए चौरासी हज़ार का तो आंकड़ा हम लोग के पास नहीं है कि चौरासी हज़ार में पीआईटी के लिए कितना है, ठीक है, या सिक्स टू एट के लिए कितना है, नाइन टेंथ के लिए कितना है, इलेवन ट्वेल्व के लिए कितना है। तो हम लोग क्यों ना चौरासी हज़ार को एवरेज मान लें, क्योंकि फॉर्म तो गिरा होगा चौरासी हज़ार, तो चौरासी हज़ार सब में गिरा होगा। ऐसा तो नहीं है कि केवल पीआईटी के अंदर गिरा होगा, सिक्स टू एट के अंदर गिरा होगा। हाँ, ये हो सकता है कि किसी में थोड़ा सा दो चार हज़ार ज़्यादा गिर गया होगा, किसी में कम गिरा होगा। तो अभी हमारे पास जो एक्यूरेट डाटा है इसके आधार पे हम एवरेज मान लें तो चौरासी हज़ार जो बढ़ा उसमें देखिएगा अगर चार चार क्लास का है, one two five, six two eight, nine tenth, eleven twelve, तो इसमें आप अप्रॉक्स मानिएगा तो इक्कीस हज़ार के आसपास, यानी कि बीस बीस हज़ार और जो है आप इसमें ऐड कर सकते हैं। उसके अलावा पाँच हज़ार इधर उधर होगा, कोई दिक्कत नहीं है। जो अब्सेंट वाला है उसको हम छाँट रहे हैं, क्योंकि इसमें जो आपका एग्जाम देने जाएगा, एग्जाम छोड़ेगा भी सभी क्लास में, उसको हम ऐड नहीं कर रहे हैं। हम यहाँ पे चार लाख पचहत्तर हज़ार पर बात कर रहे हैं, डाटा पे चार पचास नहीं किए हैं, अब्सेंट वाला को नहीं काउंट किया है, इसलिए अप्रॉक्स हम लोग मान सकते हैं। तो एक लाख इकतीस हज़ार अगर आपका पीआईटी के अंदर था, यानी कि वन टू फाइव में एक लाख इकतीस हज़ार था, तो बीस हज़ार और डाटा आप मान लीजिए तो एक लाख पचास हज़ार इसको मान सकते हैं। हो सके कि यह डाटा पाँच लाख पाँच हज़ार और अधिक हो गया हो, बीस के बदले पच्चीस हज़ार हो गया हो, चौरासी हज़ार में से कहीं इसका बैलेंस ज़्यादा होगा, इसमें ज़्यादा गिर गया होगा तो पाँच ही हज़ार ना गिरा होगा, पाँच हज़ार दस हज़ार गिरा होगा, इससे ज़्यादा तो नहीं गिरा होगा ना, क्योंकि फॉर्म उसके बाद चौरासी हज़ार ही गिरा तो सब में गिरा। ऐसा तो नहीं है कि केवल पीआरटी के अंदर ही चौरासी हज़ार गिर गया। तो एक लाख तीस हज़ार यहाँ पे डाटा था, इकतीस हज़ार था, आप बीस हज़ार इसको मान लीजिए तो एक लाख पचास हज़ार मान लीजिए, आप एक्स्ट्रा और भी पाँच हज़ार मान सकते हैं, एक लाख पचपन मान लीजिए, लेकिन हम एक पचास आपको अप्रॉक्स बताते हैं। फिर सिक्स टू एट की बात करते हैं, जो एक लाख अठहत्तर हज़ार था, इसमें भी फॉर्म आपका तेज़ी से गिर रहा था, तो इसमें भी आप बीस हज़ार एक्स्ट्रा मान लीजिए, तो दो लाख तक आपका डाटा यह हो जाता है, ठीक है, दो लाख तक का अप्रॉक्स डाटा आपका ये हो जाता है। वहीं नाइन टेंथ की बात करें तो एक लाख कितना था आपका, एक लाख नाइन टेंथ में एक लाख पच्चीस हज़ार था, नहीं एक लाख कितना, नाइन टेंथ में एक लाख पच्चीस हज़ार था। जब एक लाख पच्चीस हज़ार आपका नाइन टेंथ में था तो इसमें भी आप बीस से पच्चीस हज़ार, क्योंकि नाइन टेंथ में भी फॉर्म आपका गिरा था स्टेट वाला का, तो इसमें भी आप यह एक्स्ट्रा डाटा मानिएगा तो ये भी आपका डाटा बहुत मैक्सिमम जो जाएगा नाइन टेंथ का वो आपका डेढ़ लाख जाएगा। कितना जाएगा, डेढ़ लाख जाएगा आपका नाइन टेंथ का। इसके अलावा अगर हम बात करें इलेवन ट्वेल्थ का, तो इलेवन ट्वेल्थ में आपने जो डाटा देखा था, इस डाटा के अकॉर्डिंग उनचास हज़ार छः सौ सत्तर था, ठीक है, तो उनचास हज़ार छः सौ सत्तर था, बीस हज़ार और इसमें प्लस कीजिएगा, हालांकि बीस हज़ार इसमें प्लस नहीं होगा, इलेवन ट्वेल्थ में संख्या कम है, तो बीस हज़ार भी प्लस करते हैं तो सत्तर हज़ार तक ही आपका आंकड़ा जाता है। अब देखिए यहाँ पे आपको हमने बता दिया पीआरटी के अंदर कितना आपका हो सकता है अप्रॉक्स डेढ़ लाख तक, क्योंकि एक लाख इकतीस हज़ार पहले का डाटा था और इसको हम एवरेज माने चौरासी हज़ार को, जो एक्स्ट्रा फॉर्म गिरा है इसमें चारों में डिवाइड किए तो बीस हज़ार इक्कीस हज़ार आपका पड़ा है, तो बीस हज़ार हम अप्रॉक्स इसको माने हैं तो एक लाख पचास हज़ार, आप एक लाख पचपन हज़ार मान लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, पाँच हज़ार एक्स्ट्रा मान लीजिए। फिर सिक्स टू एट में दो लाख, नाइन टेंथ में कितना हो गया आपका, नाइन टेंथ में आपका हो गया एक लाख पैंतालीस से एक लाख पचास हज़ार तक मैक्सिमम होगा आपका। इलेवन ट्वेल्थ की बात करें तो इलेवन ट्वेल्थ में आपका सत्तर हज़ार के आसपास होगा, दो चार हज़ार आपका कम भी देखने को मिल सकता है। अब कंपटीशन क्या है, आपको पता है कि पीआरटी के अंदर टोटल सीट कितना है, अट्ठाईस हज़ार छब्बीस है। पीआरटी के अंदर कितना है, अट्ठाईस हज़ार छब्बीस है, और हमने फॉर्म की कितना बात की, एक लाख पचास हज़ार। हमने आपको कहा एक लाख पचास हज़ार मैक्सिमम, आप चाहे तो पाँच से दस हज़ार एक्स्ट्रा बहुत हो जाएगा, उसको मान सकते हैं। तो एक लाख पचास हज़ार को अगर कीजिएगा तो यह पाँच दशमलव तीन गुना हो रहा है, यानी कि पाँच गुना आपका हो रहा है यहाँ पे कंपटीशन। आप बहुत ज़्यादा करिएगा तो फिर अगर बीस हज़ार तीसरा फॉर्म और एक्स्ट्रा गिरेगा तो छः गुना होगा। तो पीआरटी के अंदर जो आपका कंपटीशन है वह पाँच गुना होने वाला है, पाँच दशमलव तीन गुना है, तो उसमें भी आपका पाँच गुना होने वाला है, कुछ उसमें भी छूटेगा, ऐसा नहीं है कि सभी एग्जाम देगा ही, तो पाँच गुना आपका पीआरटी के अंदर कंपटीशन है। वहीं सिक्स टू एट की बात करें तो दो लाख आपका फॉर्म गिरा है करीब, और इसमें सीटों की संख्या कितना है तो आप देखिएगा कि उन्नीस हज़ार छः सौ पैंतालीस, इसको एवरेज आप मान सकते हैं, निकालने के लिए बीस हज़ार मान लीजिए, तो भी आप बीस हज़ार मानिएगा तो ये आपका दस गुना होता है, यानी कि दस गुना आपका कंपटीशन जो है आपका सिक्स टू एट में जाए, यानी कि दस अभ्यर्थी पे एक अभ्यर्थी का सिलेक्शन आपको सिक्स टू एट में देखने को मिलेगा। तो कंपटीशन आपको कहीं ना कहीं सिक्स टू एट के अंदर नज़र आएगी। नाइन टेंथ की बात करें तो हमने आपको बताया था कि लेके एक लाख पचास हज़ार तक आपका फाइनल डाटा होगा।
अगर हम नाइन टेंथ की बात करें तो नाइन टेंथ में हमने आपको बताया था कि एक लाख पैंतालीस हज़ार से लेके एक लाख पचास हज़ार तक आपका क्या होगा, आपका यहाँ पे फॉर्म आपका होगा एक एक पैंतालीस से एक पचास, एक पचास मैक्सिमम हो गया। अब एक पचास में आपका सीट कितना है, तो सीटों की संख्या अगर आप देखेंगे तो सोलह हज़ार नौ सौ सत्तर है। कितना है, सोलह हज़ार नौ सौ सत्तर आपका नाइन टेंथ के लिए है। तो आप इसका अगर कंपटीशन का अंदाज़ा लगाइए तो आठ दशमलव आठ दो गुना हो रहा है, आप एवरेज मान लीजिए, एक्स्ट्रा भी मान लीजिए, नौ गुना आप मान लीजिए, तो नौ गुना कंपटीशन आपका कहाँ पे है, नौ गुना कंपटीशन जो होने वाला है आपका किसमें, नाइन टेंथ में होने वाला है। वहीं इलेवन ट्वेल्थ की बात करें तो यहाँ पे आपको बताया हमने कि उनचास हज़ार पहले था, बीस हज़ार और भी एक्स्ट्रा बीस हज़ार नहीं जाएगा इसमें फॉर्म, क्योंकि इसमें संख्या कम थी, लेकिन हम अप्रोक्स मानते हैं, अधिक से अधिक मानते हैं तो सत्तर हज़ार। और सत्तर हज़ार में सीटों की संख्या कितनी है, तो सीटों की संख्या आप देखेंगे तो यहाँ पे कितना है टोटल आपको दिख रहा होगा, सीटों की संख्या यहाँ पे नाइन इलेवन ट्वेल्थ के लिए बाईस हज़ार कितना है, तीन सौ तिहत्तर है। अब इसमें देखिएगा तो कितना गुना हुआ, तीन गुना आपका यहाँ पे कंपटीशन हो रहा है, तीन दशमलव एक गुना हो रहा है, यानी कि तीन गुना आपका कंपटीशन कहाँ पे है, तो इलेवन ट्वेल्थ के अंदर। यानी कि सबसे कम कंपटीशन कहाँ है, इलेवन ट्वेल्थ के अंदर। उसके बाद कंपटीशन कहाँ है, पी I T के अंदर, वन टू फाइव के अंदर। उसके बाद कंपटीशन कहाँ है, तो नाइन टेंथ के अंदर। और सबसे ज़्यादा कंपटीशन कहाँ है, तो सिक्स टू एट के अंदर। यानी कि समझ लीजिए पी I T के अंदर आपका पाँच गुना होगा फॉर्म, हो सके कि बहुत ज़्यादा आप साढ़े पाँच गुना देख लो वो अलग की बात है, लेकिन पाँच गुना होगा आपका पी I T के अंदर। वहीं सिक्स टू एट की बात करें तो दस गुना होगा। नाइन टेंथ की बात करें तो यहाँ पे आपका डेढ़ लाख के करीब फॉर्म है, तो ये आपका नौ गुना मान सकते हैं, ऐसे आठ साढ़े आठ गुना ही हुआ। और इलेवन ट्वेल्थ के अंदर तीन गुना आप मान सकते हैं। तो सबसे ज़्यादा आसान यहाँ पे बात कहें तो इलेवन ट्वेल्थ में है, क्योंकि इसमें सीटों की संख्या भी आपकी है अधिक। और इसके अलावा आप देखिएगा सिक्स टू एट में भी कंपटीशन ज़्यादा होगा, क्योंकि अभी यह कंपटीशन आपका किसके आधार पे है, ओवरऑल सीट के आधार पे है। अभी यह कंपटीशन और बढ़ सकती है कैसे, जब सब्जेक्ट वाइज आएंगे, जब सिक्स टू एट में हिंदी का अलग आएंगे, इंग्लिश का अलग आएंगे, संस्कृत का अलग आएंगे। देखिए इस सब का डाटा तो हमारे पास नहीं है, हमारे पास जो डाटा अवेलेबल था जहाँ तक हमसे हो सकता था हमने आपके लिए प्रयास किया और आपको बताने का काम किया कि इतना कंपटीशन है, क्योंकि हम जो है फैक्ट के ऊपर बात करते हैं, कोई ऐसा नहीं कि कुछ भी है बता दिए, जो भी आपके सामने जो दिया हुआ है उसी डाटा के ऊपर बात करते हैं। यहाँ पर देखिए तीन लाख इक्यानवे हज़ार सबमिशन की बात है, उसके अकॉर्डिंग यह आंकड़ा है, और उसके बाद हमने आपको बताया कि भाई इतना तक जा सकता है, ठीक है, क्योंकि उसके बाद आपको हमने बता दिया कि चौरासी हज़ार के आसपास ही फॉर्म आपका उसके बाद भराया है, तो जाहिर सी बात है जब फॉर्म आपका कम फिलअप हुआ है तो भाई उसी में चारों का होगा ना, तो इसी में चारों का होगा। कुछ लोग कहेंगे कि बहुत ज़्यादा पीआईटी का हो गया, तो चौरासी हज़ार में पीआईटी का कितना हो गया, ऐसा तो नहीं कि पचास हज़ार हो गया, ऐसा तो पचास हज़ार थोड़ा ना हो सकता है। अगर पचास हज़ार भी आप मान लीजिए, मानने वाले तो कुछ भी मान सकते हैं, तो एक लाख इकतीस का पहले का डाटा था, पचास एक लाख इकसठ हज़ार इक्यासी हज़ार, छः गुना मानिएगा, उससे ज़्यादा थोड़ा ना होगा, तो पाँच गुना छः गुना आपका बहुत ज़्यादा है पीआईटी के अंदर, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा और तैयारी कीजिए। आगे की जो अपडेट आएगी एग्जाम को लेके हम आपको अपडेट देते रहेंगे, तो इसलिए आप वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। अगर आपके काम की खबर हो तो। अगर आपको लगता है कि आपके लिए यह वीडियो है, आप इधर उधर जो भटक रहे हैं डाटा के लिए, हमने आपको बता दिया, रिलैक्स हो जाइए, इसी से एक गुना इधर उधर होने वाला है, आप आराम से पढ़ाई कीजिए। अब कोई डाटा के ऊपर बात नहीं करते हैं, ठीक है, क्योंकि आप लोग बात ही मत कीजिए। अब जो अपडेट आएगी वो अपडेट हम आपको देते रहेंगे, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।